नमस्कार, बोल के लब आजाद है तेरे। मगर शुरुआत में कुछ सवाल। क्या दिल्ली की केजरीवाल सरकार ने दिल्ली में हुए दंगों में जिम्मेदार भूमिका निभाई है? क्या कांग्रेस ने एक सार्थक विपक्ष की भूमिका निभाई है? सामाजिक कार्यकर्ता हर्ष मंदर, जो कि लगातार एक सकारात्मक भूमिका निभा रहे हैं, क्या उन पर यह आरोप लगाना जायज है कि वो समाज में नफरत फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, दंगे करने की कोशिश कर रहे हैं? क्या भारतीय जनता पार्टी के सात सांसदों में से, दिल्ली के सात सांसदों में से एक भी सड़क पर उतरा, दोनों समुदायों को साथ लाने की कोशिश की? जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे। NewsClick पर मेरे साथ।
बोल के लब आजाद है तेरे, बोल ज़बां अब तक तेरी है।
आज ये तमाम सवाल मैं आपसे इसलिए पूछ रहा हूं दोस्तों, क्योंकि पिछले दो दिनों में कुछ घटनाक्रम हुआ है जिसके अंदर न सिर्फ कांग्रेस के उपाध्यक्ष rahul gandhi बल्कि सामाजिक कार्यकर्ता हर्ष मंदर को निशाना बनाया गया है। यह निशाना जाहिर सी बात है भारतीय जनता पार्टी की प्रोपेगेंडा मशीनरी बना रही है। यह निशाना सरकार की तरफ से किया जा रहा है और यह निशाना GODI MEDIA भी लगा रही है इन दो नेताओं पर। मैं सिलसिलेवार तरीके से इन तमाम पात्रों की बात करना चाहूंगा। सबसे पहले rahul gandhi की बात। आपको याद होगा जब rahul gandhi विदेश में थे तब मैंने वो सवाल उठाया था कि आखिर कांग्रेस के उपाध्यक्ष कहां हैं। याद है आपको मैंने क्या कहा था? फिर सुनिए। rahul gandhi ये तो शायद देश में ही नहीं है। मैं जानता हूं कांग्रेसी क्या कहेंगे कि हर चीज के लिए rahul gandhi पर दोष मढ़ना कितना सही होगा। तो मैं आपको बता दूं कि 23 मई से पहले कांग्रेसी और खुद rahul gandhi ये मान रहे थे कि वो देश के अगले प्रधानमंत्री होंगे, और सिर्फ इसलिए कि आप अमेठी से हार गए, सिर्फ इसलिए कि जनता ने आपको 50 सीटों पर लाकर रख दिया लगातार दूसरी बार, क्या इसका अर्थ यह होता है कि आप देश की जनता और उससे जुड़े मुद्दों से खुद को दूर कर लें? देर आए दुरुस्त आए। rahul gandhi उतरे मैदान में और वहां उन्होंने कुछ बातें कही। वो बातें उन्होंने क्या कही पहले आप वो सुनिए और फिर उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इस यात्रा को लेकर GODI MEDIA ने किस तरह की सुपारी ले रखी है। सबसे पहले आप सुनिए rahul gandhi क्या कह रहे हैं।
ये जो स्कूल है ये हिंदुस्तान का भविष्य है और यहाँ पे नफरत और हिंसा ने इसे खत्म किया है, जलाया है। इससे किसी का फायदा नहीं हुआ है।
हिंसा और नफरत तरक्की के दुश्मन है। और ये जो हो रहा है, हिंदुस्तान को जो बांटा जा रहा है, जलाया जा रहा है, इससे हिंदुस्तान की भारत माता का कोई फायदा नहीं होगा। जब हिंदुस्तान में हिंसा होती है, जब कैपिटल में हिंसा होती है, तो हिंदुस्तान का जो दुनिया का, दुनिया में जो रेप्यूटेशन है उस पर चोट पहुंचती है। जो, जो हिंदुस्तान की स्ट्रेंथ थी, जो हमारी स्ट्रेंथ थी, भाईचारा, एकता, प्यार, उसको यहां जलाया गया है, नष्ट किया गया है।
आप जानते हैं राहुल की मुझे क्या बात अच्छी लगी इसमें, कि वो स्कूल्स की बात कर रहे थे, वो बच्चों की बात कर रहे थे, वो ये भी कह रहे थे कि इस दंगे से भारत की जो साख है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उसको नुकसान हुआ है। कहने को एक राजनेता ये बातें कर रहा है, मगर ये जो तमाम बातें की गई हैं ये सब राजनीति से ऊपर की बातें हैं। लिहाजा मैं तारीफ करना चाहूंगा कि rahul gandhi ने क्या कहा। मगर जैसे ही rahul gandhi मैदान में उतरते हैं, मैं आपको बताना चाहता हूं कि GODI MEDIA किस तरह का प्रोपेगेंडा चलाता है। आपके स्क्रीन पर दोस्तों, सबसे पहले आपके स्क्रीन पर यह चैनल क्या कह रहा है मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहूंगा। After Rahul Gandhi's riot tour, उनके दंगा यात्रा के बाद स्थानीय लोगों ने कांग्रेस की दोहरे मापदंड पर सवाल किए हैं और कहा है कि कांग्रेस भड़का रही है और अब कुछ और कह रही है। पहले देखिए टाइम्स नाउ क्या कह रहा है। After Rahul Gandhi's riot tour to North Delhi, locals call out Congress's hypocrisy, saying Congress provoked, now pretending. यानी पहले कांग्रेस ने भड़काया, उसके बाद अब मरहम लगाने का ढोंग कर रही है। फिर उसके बाद ये चैनल क्या कहता है, Rahul Gandhi along with Congress delegate reaches Brijpuri, one of the areas that was affected by the riots. They were the first to blame Hindutva mobs. Will he slam Tahir Hussain's terror? यानी कि एक पॉलिटिकल पार्टी जो सिर्फ विपक्ष है, उससे ज्यादा उसकी कोई औकात नहीं है, उसके बारे में आप ये कह रहे हैं कि इन्होंने दंगे भड़काए। यह चैनल बहुत ही सुविधाजनक तरीके से भूल गया कि ये जो चेहरे आपके सामने हैं, kapil mishra, जिसने 23 फरवरी को वो विवादास्पद बयान दिया था, उससे पहले anurag thakur, प्रवेश साहिब सिंह, ये तमाम लोग जो हैं एक के बाद एक भड़काऊ बयान देते रहे, मगर इस मीडिया को वो नहीं दिखाई देता जो अपने आप में कितनी बड़ी त्रासदी है। अब मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, भारतीय जनता पार्टी के कितने सांसद हैं दिल्ली में? सात। सात सांसद है दोस्तों। मुझे बताइए इनमें से क्या कोई एक भी सांसद दिल्ली में उतरा है?
आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, बृहस्पतिवार है, संसद का चौथे दिन का सत्र है, अब तक गृह मंत्री AMIT SHAH खामोश हैं। न जाने क्यों बीजेपी चाहती है कि दिल्ली में जो दंगे हुए उस पर चर्चा हो होली के बाद। क्या इन न्यूज चैनल्स ने इतनी शिद्दत के साथ यह सवाल सरकार से किया? एक पार्टी जिसमें 50 सांसद हैं उससे तुम सवाल कर रहे हो, उन पर आरोप लगा रहे हो कि वो दंगा भड़का रहे हैं। दोस्तों, अब मैं बात करना चाहूंगा आम आदमी पार्टी की। इससे पहले कि हर्ष मंदर की बात करूं, आपकी स्क्रीन पर हर्ष मंदर।
देखिए, ये लड़ाई संसद में नहीं जीती जाएगी, क्योंकि हमारे जो राजनीतिक दल हैं जो अपने आप को सेक्युलर कहते हैं, उनमें उस तरह की नैतिक साहस नहीं रही लड़ने के लिए। ये लड़ाई SUPREME COURT में भी नहीं जीती जाएगी, क्योंकि हमने SUPREME COURT को देखा है पिछले कुछ वक्त से NRC के मामले में, अयोध्या के मामले में, कश्मीर के मामले में SUPREME COURT ने इंसानियत और समानता और सेक्युलरिज्म की रक्षा नहीं की है।
यह अपने आप में बहुत चिंतित करने वाला विषय है और यह सवाल उठा रहा है हमारी न्यायपालिका पर भी, हमारी सरकार पर खास तौर पर। मगर अब मैं आम आदमी पार्टी की बात करना चाहूंगा दोस्तों। दोस्तों, आपको याद होगा कि जब दंगे हुए थे उसके बाद मैंने arvind kejriwal के किरदार पर सवाल उठाए थे। मैंने कहा था कि इनकी प्राथमिकताएं क्या हैं। तुमने दिल्ली पुलिस की उस याचिका को अनुमति दे दी जिसके अंतर्गत अब कन्हैया के खिलाफ देशद्रोह का मुकदमा चलाया जाएगा। हनुमान के आप दर्शन तो कर रहे हैं, मगर आपकी प्राथमिकता वहां नहीं है। मगर बावजूद इसके आम आदमी पार्टी सक्रिय दिखाई दी। इन चेहरों पर गौर कीजिए, गोपाल राय, संजय सिंह, दिलीप पांडे, राघव चड्ढा, सौरभ भारद्वाज, ये तमाम लोग जो हैं वो जमीन पर थे, संवाद कर रहे थे, बातें कर रहे थे, लोगों को पास लाने की कोशिश कर रहे थे। दोस्तों, क्या आप जानते हैं आम आदमी पार्टी ने एक योजना की शुरुआत की है, यानी कि अगर आप आगे से दिल्ली के अंदर व्हाट्सएप के जरिए अफवाहें फैलाएंगे ना, तो आपको इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। यही नहीं, अगर आपको यह पता चलेगा कि कोई और व्हाट्सएप के जरिए अफवाह फैला रहा है, दंगे फैलाने की कोशिश कर रहा है, तो आपको भी दस हजार रुपए का इनाम मिलेगा। ऐसा क्यों कर रही है आम आदमी पार्टी, मैं आपको बताने वाला हूं, मगर उससे पहले स्क्रीन्स पर आपके सावधान, अगर व्हाट्सएप पर भेजे भड़काने वाले मैसेज तो होगी तीन साल की सजा।
बनिए दिल्ली के शांति दूत, दस हजार रुपए इनाम भी दिया जाएगा। और उन्होंने व्हाट्सएप नंबर भी दिया है eight nine five zero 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 nine four six. Email भी दिया गया है D V S committee at Delhi dot G O V dot I N. वाकई मैं तारीफ करना चाहूंगा आम आदमी पार्टी सरकार की, और क्यों उन्होंने यह किया मैं आपको बताता हूं। वो इसलिए किया दोस्तों क्योंकि आपको याद होगा कल इंडियन एक्सप्रेस की एक खबर आई थी कि जिस दिन इस आदमी kapil mishra ने वो भड़काऊ बयान दिया था कि मैं पुलिस को तीन दिन का टाइम देता हूं, उसके बाद लोग भुगतेंगे इसकी कीमत, उसके तुरंत बाद क्या हुआ दोस्तों, खुद पुलिस बता रही है कि हिंदुओं और मुसलमानों में अचानक बहुत सारे व्हाट्सएप ग्रुप्स बन गए। ये व्हाट्सएप ग्रुप्स लगातार झूठी खबरों का प्रसार कर रहे थे। न सिर्फ झूठी खबरों का प्रसार कर रहे थे बल्कि बकौल दिल्ली पुलिस उन्होंने एक ऐसे वीडियो का प्रसार किया जिसमें यह बताया जा रहा था कि घी के कनस्तरों में से हथियार निकाले जा रहे हैं। यानी कि हिंदुओं को डराओ कि मुसलमान जो हैं हथियार निकाल रहे हैं, मुसलमानों को डराओ कि हिंदू जो हैं वो हथियार निकाल रहे हैं। ये तमाम व्हाट्सएप ग्रुप्स अचानक आ गए। और क्यों आए? जैसे ही kapil mishra ने वो भड़काऊ बयान दिया। यही वजह है कि आम आदमी पार्टी ये योजना लेकर आई है व्हाट्सएप को लेकर। तो आज मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, आपने rahul gandhi का बयान सुना, आपने आम आदमी पार्टी की जो तमाम कोशिशें वो देखी। अब इन दोनों ही कोशिशों में जैसा कि मीडिया दावा कर रही है, क्या आपको किसी भी सूरत में भड़काऊ लगता है? और दूसरी तरफ दिल्ली के एक सांसद gautam gambir ने यह बयान दिया था कि चाहे kapil mishra हो या दूसरा, उनके भड़काऊ बयानों को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। जानते gautam gambir को क्या किया गया? पूरी जो बीजेपी की IT cell है, ये जो दो रुपए प्रति ट्वीट पर बिकने वाले लोग हैं, झूठे लोग, इन लोगों ने gautam gambir के खिलाफ प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया कि ये gautam gambir जो है वो बीजेपी को नहीं जानता। बहुत खुशी होती दोस्तों अगर भारतीय जनता पार्टी के अंदर gautam gambir जैसे लोग अपनी सोच के जरिए एक नई ऊर्जा, एक नई सोच का प्रवाह करवा पाते। मगर जब कोई इंसान सेंसिबल बातें करता है, समझदारी भरी बातें करता है, तो इसे इस तरह से टारगेट किया जाता है। अब आप मुझे बताइए, भड़काऊ rahul gandhi है, आम आदमी पार्टी है या बीजेपी के वो नेता? क्योंकि आपके सामने इनके तमाम भड़काऊ बयान हैं। आप मुझे बताइए ना कि जिन भी लोगों ने भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ जो पक्ष हैं, जिन भी लोगों ने भड़काऊ बयान दिए, भड़काऊ हरकतें की, चाहे वो शाहरुख पठान हो, चाहे वो शर्जील इमाम हो, ये सब जेल के अंदर हैं। यहां तक कि आपको याद होगा हैदराबाद में वो लड़की जो स्टेज पर आ गई थी पाकिस्तान जिंदाबाद और हिंदुस्तान जिंदाबाद के नारे लगाने, वो दोनों देशों को जिंदाबाद कह रही थी, वो अब भी जेल में है। मगर आप मुझे बताइए ना, kapil mishra कब जाएगा जेल में? जेल की बात चलिए छोड़िए, ये कब न्याय के कटघरे में खड़ा होगा? और इसको लेकर दिल्ली पुलिस के क्या दोहरे मापदंड है वो अब मैं आपको बताने जा रहा हूं। आपकी स्क्रीन पर सामाजिक कार्यकर्ता हर्ष मंदर, क्या आप जानते हैं हर्ष मंदर के खिलाफ क्या हो रहा है? दिल्ली पुलिस ने कहा है कि इन पर अदालत की अवमानना का केस दर्ज किया जाए। दिल्ली पुलिस ने इनके बयान को सुना है। दिल्ली पुलिस का यह भी मानना है कि हर्ष मंदर ने समाज में तनाव पैदा करने की कोशिश की। मगर आपको याद है जब DELHI HIGH COURT में JUSTICE MURALIDHAR ने पूछा था क्या आपने kapil mishra के या anurag thakur के या प्रवेश साहिब सिंह वर्मा के बयान सुने, तो दिल्ली पुलिस ने क्या कहा था? हमें अभी सुनने का मौका नहीं आया। मगर हां, हर्ष मंदर का इन्होंने बयान सुन लिया। अब हो क्या रहा है दोस्तों कि भारतीय जनता पार्टी की जो आईटी सेल है या पूरी जो प्रचार तंत्र है, मीडिया भी जिसमें शामिल है, मैं आपको बताऊंगा, ये लोग हर्ष मंदर के एक क्लिप को वायरल कर रहे हैं। ये बता रहे हैं कि हर्ष मंदर लोगों से कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट में हमारा विश्वास नहीं है, आप सड़कों पर उतर आइए। देखिए ये amit malviya जो कि नेता है इस बीजेपी IT Cell का, वो उनके कौन से क्लिप को वायरल कर रहा है, सुनिए पहले।
ये लड़ाई सुप्रीम कोर्ट में भी नहीं जीती जाएगी, क्योंकि हमने सुप्रीम कोर्ट को देखा है पिछले कुछ वक्त से NRC के मामले में, अयोध्या के मामले में, कश्मीर के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने इंसानियत और समानता और सेक्युलरिज्म की रक्षा नहीं की है। वहां हम कोशिश जरूर करेंगे, हमारा सुप्रीम कोर्ट है, लेकिन फैसला ना संसद में ना सुप्रीम कोर्ट में होगा। इस देश का क्या भविष्य होगा? आप लोग सब नौजवान हैं, आप अपने बच्चों को किस तरह का देश देना चाहते हैं? ये फैसला कहां होगा? एक सड़कों पर होगा, लेकिन उस और हम लोग सब सड़क-, सड़कों पर निकले हैं।
अब मैं आपको सुनाना चाहूंगा हर्ष मंदर का पूरा बयान जो उन्होंने बाद में कहा। इन्होंने यहां बहुत ही सुविधावादी तरीके से काट दिया, मगर आगे क्या कहा है आप सुनिए।
लेकिन सड़कों से भी बढ़ के एक और जगह पे इसका फैसला होगा।
कौन सी जगह में इस लड़ाई का फैसला सबसे ज्यादा होगा? वो है अपने दिलों में, मेरे दिल में, आपके दिल में। हमें इसका जवाब, अगर वो नफरत भरना चाहते हैं, हम उसका जवाब अगर नफरत से ही देंगे तो नफरत ही गहरा होगा।
अब जानते हैं दोस्तों क्या हुआ है? अदालत के अंदर सोलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने जो जो छोटा वाला क्लिप है जिसमें पूरी बात नहीं कर रहे हैं हर्ष मंदर, उस क्लिप को उन्होंने पेश किया है सुप्रीम कोर्ट के सामने। कायदे से ये सरकारी पक्ष के वकील हैं, इन्हें पूरा क्लिप पेश करना चाहिए था, मगर ये लोग सुप्रीम कोर्ट तक को गुमराह कर रहे हैं। जो क्लिप amit malviya ने पेश की है सिर्फ उतना हिस्सा इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश किया है। कितना बड़ा मजाक ये लोग अदालत के साथ कर रहे हैं। अब बीजेपी के इस प्रोपेगेंडा पर सुनिए मोदी जी क्या कह रहे हो, मानो शब्द इनके BJP IT Cell के लिए ही हैं। काश तुषार मेहता प्रधानमंत्री के इन ऐतिहासिक शब्दों को याद कर पाते।
झूठ बोलो, बार बार झूठ बोलो, जो भी बोल सकते हैं सब झूठ बोलो, जहां भी बोल सकते हैं झूठ बोलो, जितनी बार बोल सकते हैं झूठ बोलो, झूठ बोलो, झूठ बोलो।
मजाक यह भी है दिल्ली पुलिस का कि तुम्हें anurag thakur के, प्रवेश साहिब सिंह वर्मा के, kapil mishra के भड़काऊ बयान नहीं दिखाई देते, मगर हर्ष मंदर जैसा आदमी जो समाज को जोड़ने की कोशिश कर रहा है उसके खिलाफ तो मुकदमा दर्ज करने की बात करते हैं। और यही नहीं दोस्तों, इनका पूरा GODI MEDIA जो है वो तैयार हो गया है हर्ष मंदर के खिलाफ। मैं सिलसिलेवार तरीके से आपको टाइम्स नाउ और रिपब्लिक ने जो बातें कही हैं वो बताना चाहता हूं। टाइम्स नाउ क्या कह रहा है? India is outraged over Shaheen Sadak shocker. Times Now accesses Delhi Police's affidavit in Supreme Court, which states Supreme Court was insulted in front of huge gathering. सड़क पर उतरने की बात कही, मगर क्या तुम भूल गए कि आगे क्या कहा उन्होंने? अब यह सुनिए, Republic, open street violence call cotton tape, tune in to watch and share your views. Republic कह रहा है ये। आपने पूरा बयान सुना, क्या यहां पर कहीं पर भी हर्ष मंदर हिंसा का इस्तेमाल करने की बात करते हैं? वो ये कह रहे हैं कि तुम दिलों के अंदर नफरत मत रखो, वो ये अपील कर रहे हैं। मैं खुद इस शख्स को जानता हूं, इससे ज्यादा सौम्य शांत स्वभाव का कोई व्यक्ति नहीं है। अब आगे देखिए, यही चैनल फिर से कहता है, it is going to be resolved in the streets, the battle is being fought. अगर इनकी माने दोस्तों तो हर्ष मंदर जो है वो दंगे फैला रहे हैं दिल्ली के अंदर।
मगर इन सब की बोलती बंद हो जाती है। इनमें से एक भी चैनल, इन दोनों चैनल्स ने अब तक अब तक गृह मंत्री से सवाल नहीं पूछा कि अमित जी, संसद के का सत्र शुरू हो चुका है, चार दिन चले आ रहे हैं, मगर वजह क्या है कि आप इसकी चर्चा होली के बाद चाहते हैं? इसका जवाब दीजिए। क्या वजह है कि आप डर रहे हैं? देखिए, आप पश्चिम बंगाल जा रहे हैं, अब यह भी खबर आ रही है कि आप शायद अगले महीने से चार दिन पश्चिम बंगाल में रहेंगे क्योंकि वहां चुनाव होने वाले हैं। मगर दिल्ली के अंदर क्या हो रहा है उस पर एक भी बयान नहीं है। प्रधानमंत्री का भी बयान बहुत सतही सामने उभर कर आता है। यह अपने आप में बहुत चिंता करने वाली बातें हैं दोस्तों। आज बोल के लब आजाद है तेरे में मैं आपको क्या बता रहा था दोस्तों? आपने rahul gandhi को सुना, आपने आम आदमी पार्टी की जो कोशिशें हैं वो देखी, आपने हर्ष मंदर के पूरे बयान को सुना। क्या इनमें से कोई भी व्यक्ति नफरत फैला रहा है? मगर पिछले काफी अरसे से आप kapil mishra को भी सुन रहे हैं, आप anurag thakur को भी सुन रहे हैं, आप प्रवेश साहिब सिंह को भी सुन रहे हैं, और उनके बयानों के नतीजतन जब ये दो लोग सड़क पर उतर आते हैं गोली मारने के लिए, एक तथाकथित नाबालिग और दूसरा ये राजेश गुज्जर जो कि शाहीन बाग पे गोली चलाता है, और उससे पहले वो शख्स जो जामिया के विद्यार्थियों पे गोली चलाता है, इन पर कोई सवाल नहीं किया जाता। ये इस देश की त्रासदी है। बोल के लब आजाद है तेरे में बस इतना ही। मेरी आपसे अपील कि इस कार्यक्रम को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं, इसे लाइक करें, शेयर करें और NewsClick के हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि जैसे मैं कोई शो करूं सीधे आपके मोबाइल फोन्स तक पहुंच जाए। नमस्कार।